Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश में शिक्षा सेवा आयोग का गठन कर दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद भी राजकीय इंटर कॉलेज में और राजकीय डिग्री कॉलेज में जो शिक्षक भर्तियां होती हैं, मुख्य रूप से इसमें आप देखेंगे तो एलटी ग्रेड, जीआईसी प्रवक्ता और जीडीसी, इन तीनों भर्तियों का जो दारोमदार है यह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के जिम्मे गया है। यानी कि ये तीनों भर्तियां शिक्षा सेवा आयोग नहीं करवाएगा, इन तीनों भर्तियों को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा पूरा किया जाएगा। और एक मुख्य बात यहाँ पर यह था कि एलटी ग्रेड, एलटी ग्रेड हो या फिर प्रवक्ता भर्ती हो, इसमें जो अधियाचन आयोग को प्राप्त हुए थे उसमें एक जो मुख्य मुद्दा था समकक्षता वाला, उसको फिलहाल हल कर लिया गया है। यानी कि समकक्ष विवाद जो चल रहा था, समकक्षता का जो विवाद चल रहा था, अब यहाँ पर उसका हल निकाल लिया गया है। तो इसके बाद अब एलटी ग्रेड और जीआईसी प्रवक्ता के लिए जो नए विज्ञापन है, नोटिफिकेशन है, वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जारी करेगा और अब इसमें कोई भी अड़चन नहीं है। देखो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें एलटी ग्रेड के बारे में या फिर जीआईसी प्रवक्ता के बारे में, तो इसमें एलटी ग्रेड में सीटें ज़्यादा होती हैं, क्योंकि एलटी ग्रेड ये आपके टीजीटी लेवल, ध्यान दीजिएगा टीजीटी और एलटी ग्रेड ये दोनों सेम ही पोस्ट होती है, लेकिन जो टीजीटी होती है यह एडेड इंटर कॉलेजों में होते हैं और जो राजकीय इंटर कॉलेज होते हैं उसमें एलटी ग्रेड की भर्ती की जाती है। बस इतना सा ही फ़र्क है। और एलटी ग्रेड के लिए जो परीक्षा होती है, ध्यान दीजिएगा कि जो परीक्षा संस्था है वो UPPSC के द्वारा करवाई जाती है ये परीक्षा, और टीजीटी की जो परीक्षा होगी ये आपके शिक्षा आयोग के द्वारा परीक्षा करवाई जाएगी। एक बड़ा अंतर दोनों में और भी होता है कि एलटी ग्रेड में जो एज लिमिट होती है वो 40 साल तक होती है फॉर जनरल, और जो टीजीटी है इसमें कोई भी अपर एज लिमिट नहीं रहती है। एक बड़ी अच्छी बात यहाँ पर टीजीटी में ये होती है कि, अ, टीजीटी में आपकी उम्र सीमा चाहे जो कुछ भी हो, रिटायरमेंट की एज तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने इसके पहले एक वीडियो बनाया था और उसमें आपको तमाम जानकारियाँ उपलब्ध करवाई थी GIC Pravakta भर्ती के बारे में। देखो फ्रेंड्स, ये जानकारी मैं आपको थोड़ा सा अर्ली दे रहा हूँ because of एक तो नंबर ऑफ सीट्स जो होती हैं GIC Pravakta में वो थोड़ी कम होती हैं। दूसरी बात ये होती है कि इसमें जो कंपटीशन होता है ये बहुत ज़्यादा होता है। आने वाले समय में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा आपका जो विज्ञापन है GIC Pravakta के लिए, जिसको आप लोग जीआईसी लेक्चरर भी कहेंगे, तो इसका जो विज्ञापन है ये जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। और जब नोटिफिकेशन आपका जारी हो जाएगा उसके बाद आपको समय बहुत कम मिलता है, तो आप खुद समझ सकते हैं कि जितना अधिक समय आप देंगे इस परीक्षा की तैयारी के लिए उतना ही बेहतर होगा आपके लिए। तो यही वजह है कि GIC Pravakta के बारे में बहुत सारे अभ्यर्थी जानते भी नहीं हैं, तो उनके लिए भी और जो जानते हैं उनके अवेयरनेस के लिए भी ये वीडियो मैं आपको दे रहा हूँ बना के। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर जीआईसी लेक्चरर के लिए जो एलिजिबिलिटी होती है वर्तमान समय में जीआईसी उत्तर प्रदेश में, देखो मैं आपको क्लियर कट बता दूं, उत्तर प्रदेश में चाहे आप GIC lecturer के लिए आवेदन करें या फिर पीजीटी के लिए आवेदन करें, इसमें जो योग्यता है वो मात्र ये है कि संबंधित विषय में आपका पीजी होना चाहिए। जो आपका संबंधित विषय है, जिस विषय में आप आवेदन करना चाहते हैं उस विषय में अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट किया हुआ है, इसमें परसेंटेज की भी कोई बाध्यता नहीं है, तो आप जो है यहाँ पर GIC प्रवक्ता के लिए और पीजीटी के लिए दोनों के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात करते हैं GIC प्रवक्ता के लिए जो आपकी योग्यता है वो क्या होती है, सिर्फ पीजी होती है। अब देखो, बहुत सारे लोग यहाँ पर ये कहेंगे कि एनसीटीई ने यह कह दिया है कि प्रवक्ता भर्ती के लिए बीएड मस्ट होना चाहिए, यह एनसीटीई के रेगुलेशंस में है, वो बात आपकी सही है। लेकिन फिलहाल यूपी में अभी तक ऐसा कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है जिसके आधार पर हम ये कहें कि पीजीटी में या फिर GIC प्रवक्ता के लिए आपसे यहाँ पर बीएड की डिमांड की गई है। अब भविष्य में क्या होगा ये तो मुझे पता नहीं है, लेकिन फिलहाल तो अभी यही प्रतीत हो रहा है कि एलिजिबिलिटी में कोई बदलाव नहीं होगा और यहाँ पर बीएड को एक अधिमानी अर्हता के रूप में रखा गया है, यानी कि यहाँ पर बीएड की डिमांड नहीं की जाती है। लेकिन अगर दो अभ्यर्थी हैं जो पीजी के आधार पर आवेदन किए हैं, दोनों समकक्ष आकर खड़े हो जाते हैं समान अंक लेकर, तो जिसका इसमें बीएड होगा उसको वेटेज इसमें मिल जाता है। तो ये तो आप जानते ही हैं, यह पीजीटी में भी लागू है और GIC प्रवक्ता में भी यह लागू है। फिलहाल यहाँ पर जो मुख्य बिंदु हैं आपके, मैं उस पर चर्चा करना चाहूँगा नोटिफिकेशन के मुताबिक। हालांकि पूरी बात मैंने आपको एक अलग वीडियो में बता कर दे दी है, तो जो लोग पूरी कहानी को समझना चाहते हैं डिटेल में GIC प्रवक्ता भर्ती के बारे में, वो लोग इसके पहले जो वीडियो मैंने अपलोड किया हुआ है उसको जाकर आप लोग जरूर देख लीजिएगा। लिंक मैं आपको पहले कमेंट में दे रहा हूँ और इसके डिस्क्रिप्शन में भी वीडियो के, तो आप लोग जाकर देख सकते हैं। मुख्य रूप से यहाँ पर आप लोगों के द्वारा कुछ क्वेरीज की गई हैं, कुछ सवाल आए हैं, जैसे कि क्या अपीयरिंग वाले आवेदन कर सकते हैं। क्लियर कट मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप यहाँ GIC प्रवक्ता के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आप अगर अपीयरिंग में हैं, ठीक है, तो आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा कि अपीयरिंग वाले यहाँ पर आवेदन नहीं कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि क्या यहाँ पर परसेंटेज की बाध्यता है, तो जैसा कि नोटिफिकेशन में आपको यहाँ पर सारी बातें बिल्कुल क्लियर बता दी गई हैं। मैं पुनः आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वाले कॉलम पर लेकर चलता हूँ और यहाँ आप बिल्कुल क्लियर कट समझ पाएंगे कि इसमें क्या लिखा गया है। The candidate must passes post graduate degree in respective subject from any recognised university or equivalent qualification up to the last date of receipt of online application. अब देखो यहाँ पर यही जो शब्द था इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन वाला, इसी को अब एलिमिनेट कर दिया गया है। यानी कि यहाँ पर केवल ये कहा जा रहा है कि अगर आपने भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से संबद्ध विषय में स्नातकोत्तर की उपाधि धारित की है तो आप यहाँ पर एलिजिबल हैं। यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि बीएड के लिए या फिर परसेंटेज की कोई बात यहाँ पर नहीं की गई है। तो ये बात बिल्कुल क्लियर हो गई है। अगर आप GIC प्रवक्ता पुरुष महिला दोनों पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं किसी भी पद के लिए, चाहे पुरुष के अंतर्गत चाहे महिला कैटेगरी के अंतर्गत, तो समाजशास्त्र, भूगोल, अर्थशास्त्र, इतिहास, नागरिक शास्त्र, भौतिक शास्त्र, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, अंग्रेजी, किसी में भी सिर्फ आपसे डिमांड ये की गई है कि संबंधित विषय में आपने पीजी किया हुआ हो, बस आप इसके बाद एलिजिबल हैं। ठीक है, जीव विज्ञान के लिए आप लोग देख लीजिएगा, जीव विज्ञान में कहा गया है कि अगर आप वनस्पति विज्ञान या फिर जंतु विज्ञान में पीजी हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। और प्रवक्ता पुरुष महिला शिक्षा शास्त्र के लिए थोड़ा सा यहाँ पर कंडीशन दिया गया है कि या तो शिक्षा शास्त्र में आपने पीजी किया हुआ हो या फिर अगर आपने स्नातक में पढ़ा हुआ है, एजुकेशन आपका एक विषय रहा है, साथ ही साथ आपका एलटी डिप्लोमा भी है, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। या फिर मनोविज्ञान या शिक्षा शास्त्र में भी, यानी कि मनोविज्ञान वाले भी शिक्षा शास्त्र के लिए एलिजिबल यहाँ पर माने गए हैं। ठीक है, इसके बाद हिंदी प्रवक्ता के बारे में बात की गई है कि हिंदी में स्नातकोत्तर उपाधि और संस्कृत विषय के साथ कला स्नातक, यानी कि स्नातक में आपका एक विषय संस्कृत रहा हो और हिंदी में आपने पीजी किया हुआ हो, या फिर संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी की शास्त्रीय परीक्षा का प्रमाण पत्र अगर आपके पास है। लेकिन ध्यान दीजिएगा कि हिंदी में पीजी आपका होना चाहिए, हिंदी में पीजी होना चाहिए और प्लस करके है कि संस्कृत आपने स्नातक स्तर पर पढ़ा हुआ हो किसी भी लेवल पर, या तो आपने खुद एक विषय लिया हुआ हो या फिर आपने संपूर्णानंद से आपने शास्त्रीय परीक्षा पास की हो। उर्दू और संस्कृत के बारे में भी कंडीशंस यहाँ पर दी गई हैं, ये आप खुद देख सकते हैं। वाणिज्य के बारे में कहा गया है कि कॉमर्स में स्नातकोत्तर की उपाधि होनी चाहिए। गृह विज्ञान में भी शर्त यही है कि गृह विज्ञान या गृह कला में स्नातकोत्तर की उपाधि होनी चाहिए। ठीक है, तो ये सारी एलिजिबिलिटीज हैं। तो यहाँ पर मुख्य रूप से ये बात है कि यहाँ पर ना तो परसेंटेज की कोई बाध्यता रखी गई है और ना ही बीएड की आपसे डिमांड की गई है। अब बदली हुई परिस्थितियों में अगर कोई संशोधन जारी हो वो अलग बात है, लेकिन फिलहाल तो अभी जारी होने की कोई संभावना नहीं है। अगर आप सिंपल पीजी हैं तो आप यहाँ पर आवेदन वर्तमान कंडीशंस के मुताबिक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ हो गई। और एज लिमिट क्या रहती है, तो देखो दोस्तों यहाँ पर जो एज लिमिट होती है मैं आपको पुनः बताना चाहूँगा कि उम्र सीमा यहाँ पर होती है 21 से लेकर 40 साल के बीच में। अगर आप अनारक्षित कैटेगरी से आते हैं तो यहाँ पर 21 साल से लेकर 21 साल से लेकर 40 साल के बीच में अगर आपकी उम्र सीमा है तो आप आवेदन कर सकते हैं। अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो 21 साल से लेकर 45 साल के बीच अगर आपकी उम्र है तो आप आवेदन कर पाएंगे। और जो उम्र सीमा की गणना है ये आवेदन की अंतिम तिथि से कैलकुलेट की जाती है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा कि 21 से 40 साल इन जनरल अगर आपकी उम्र है तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं।
और रही बात की यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या होता है, देखो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि मैंने यहाँ पर आपको पूरी जो चयन प्रक्रिया है इसके पहले के वीडियो में मैंने आपको हर बात बता दी है, लेकिन बस यहाँ पर मैं आपका डाउट क्लियर कर रहा हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि चयन प्रक्रिया में सबसे पहले आपकी प्री की परीक्षा होगी, जो लोग पास करेंगे फिर वो लोग मेंस की परीक्षा देंगे और फिर मेंस के आधार पर ही आपका चयन कर लिया जाएगा। अगर कोई ये कहता है कि सर क्या इसमें इंटरव्यू भी है, तो ध्यान दीजिएगा कि इसमें इंटरव्यू नहीं है, इंटरव्यू इसमें नहीं होगा। और एक सवाल और भी कि बहुत सारे लोगों ने पूछा था कि, अ, नंबर ऑफ सीट्स इतनी कम यहाँ पर क्यों शो हो रही हैं। जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर दिखाया था कि, अ, ये आप देख सकते हैं। देखो यहाँ पर एक बात और बता दें कि जैसे कि मेल ब्रांच और फीमेल ब्रांच के अंतर्गत इसमें दो कैटेगरी में वैकेंसी आती है। तो मेल वाले सिर्फ मेल में रहते हैं, फीमेल वाले जो होते हैं वो मेल और फीमेल दोनों में जिसमें सीटें ज़्यादा हों वो अपने मुताबिक आवेदन कर सकते हैं, लेकिन किसी एक श्रेणी में ही आवेदन कर पाती हैं महिलाएँ, चाहे अपनी कैटेगरी में रहें या फिर पुरुषों की कैटेगरी में भी वो आ सकती हैं, लेकिन मेल वाले तो भैया मेल में ही रहेंगे। ठीक, तो कौन-कौन से विषय होते हैं तो यहाँ पर देख लो, अ, हिंदी, अंग्रेजी, physics, chemistry, bio, math, Sanskrit, economics, civics, geography, history, sociology, education, Urdu, commerce. तो कुल मिला के ये सारे विषय जो हैं वो पुरुषों के लिए होते हैं। महिलाओं के लिए भी सेम सब्जेक्ट रहता है, बस इसमें एक विषय और बढ़ गया है होम साइंस का। ठीक है, तो इस प्रकार से अब देखो जो नंबर ऑफ सीट्स हैं वो कितनी आएंगी वैकेंसी, ये जब विज्ञापन जारी होगा उसके बाद पता चलेगा। और लेकिन एक बात तय है कि यहाँ पर अगर आप प्री परीक्षा को क्वालिफाई करना चाहते हैं तो ध्यान दीजिएगा कि जो आपकी प्री की परीक्षा होती है ये दो घंटे की परीक्षा होगी और इन दो घंटों में आपसे क्या-क्या पूछा जाएगा ध्यान से सुन लीजिएगा कि आपका जो, अ, क्वेश्चन पेपर होगा वो दो पार्ट में रहेगा और कुल मिला के एक सौ बीस प्रश्न इसमें आपसे पूछे जाएंगे। कितने प्रश्न होंगे? एक सौ बीस प्रश्न होंगे और ये कुल मिला के दो घंटे की परीक्षा होगी जिसमें जो चालीस प्रश्न हैं, ठीक है, कितने प्रश्न? चालीस प्रश्न ये आपके जीएस से होंगे, बाकी जो अस्सी प्रश्न होंगे ये आपके विषय से होंगे। मैं प्री के बारे में बात कर रहा हूं, तो प्री में ये व्यवस्था रहेगी और सारे जो प्रश्न होंगे वो बहुविकल्पी होंगे, एमसीक्यूज रहेंगे। और जो लोग प्री की परीक्षा को क्वालिफाई करेंगे तो वो लोग फिर मेंस देंगे। मेंस में भी आपके जो है कुल मिला के दो पेपर होंगे। पहला पेपर कंपलसरी रहेगा जिसमें सामान्य हिंदी और निबंध के अंतर्गत दो घंटे का पेपर होगा जिसका पूर्णांक सौ अंक का होगा, और जो दूसरा पेपर होगा ये आपके विषय का होगा जो तीन घंटे का होगा और ये तीन सौ अंकों का होगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, प्री की परीक्षा में यहाँ पर कट ऑफ भी लागू है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कि प्री की परीक्षा अगर आप दे रहे हैं तो यहाँ पर अगर आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी में आ रहे हैं तो कम से कम प्री परीक्षा में 40% अंक आपको लेकर आने पड़ेंगे। अगर 40% से कम अंक लेकर आप आते हैं तो आप मतलब सीधे बाहर हो जाएंगे, मेरिट के लिए आप कंसिडर नहीं किए जाएंगे। वहीं पर अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी से हैं तो 35% अंक लेकर आपको आना होगा। तो मतलब अगर आप चाहते हैं कि प्री से ही आप आउट ना हो जाएं तो आप कम से कम अगर एससी एसटी कैटेगरी से हैं तो 35% और अगर आप जनरल या ओबीसी हैं तो 40% अंक आपको लेकर आना पड़ेगा। मैं शॉर्ट में आपको बता दूं तो यहाँ पर जैसे कि जो आपकी परीक्षा होगी, आप यहाँ देख सकते हैं कि इसका पूर्णांक कितना रहेगा। तो मैंने आपको बताया 300 अंकों की ये परीक्षा आपकी करवाई जाएगी। जो आपकी प्री की परीक्षा होगी ये कितने अंकों की होगी, 300 अंकों की होगी। तो कुल मिला के 105 अंक जो है हासिल करने पड़ेंगे कम से कम, जो अगर आप S C S T category से हैं। और यहाँ पर 120 अंक, 300 में 120 अंक हासिल करने पड़ेंगे अगर आप ओबीसी हैं या फिर जनरल कैटेगरी से हैं, तो ये ध्यान रखिएगा। और रही बात जीएस में क्या-क्या पूछा जाएगा, तो जीएस का जो सिलेबस है बिल्कुल वही है जो कि आरओ का है। इसमें जीएस के अलावा आप देखेंगे तो लॉजिक और रीजनिंग से भी सवाल होंगे, एलिमेंट्री मैथ से भी सवाल होंगे और यूपी स्पेशल भी सवाल रहेंगे, करंट अफेयर पूछा जाएगा। इसके अलावा ज्योग्राफी है, हिस्ट्री है, जनरल साइंस है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पढ़नी पड़ेंगी। और फिर आपका जो विषय है उसमें क्या-क्या आपको पढ़ना पड़ेगा, तो देखो यहाँ पर सभी विषयों के लिए आपका जो पूरा सिलेबस है ये दे दिया गया है। सिलेबस अगर आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप study with Gyan Prakash dot com जो कि हमारी वेबसाइट है उस पर मैं सिलेबस डाल दूंगा, तो वहाँ से जाकर आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं अपने विषय का जो सिलेबस है, और आराम से अपनी स्टडी को आप आगे बढ़ा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये पूरी इन्फॉर्मेशन है, फुल इन्फॉर्मेशन, और मुझे पूरा भरोसा है कि इससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। देखो लास्ट डेट का इंतज़ार मत करो, नोटिफिकेशन का इंतज़ार मत करो। जो मुख्य विवाद था इस भर्ती में समकक्षता का था वो दूर हो चुकी है, यानी कि विवाद खत्म हो चुका है। आयोग के द्वारा नोटिफिकेशन कब जारी होगा तो ये आयोग का काम है कि वो नोटिफिकेशन कब जारी करता है, एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में, चार महीने में। लेकिन अगर आपको चयनित होना है तो आपको अपनी तैयारी अभी से स्टार्ट करनी पड़ेगी एक सही रणनीति के साथ। और निश्चित रूप से यह एक बहुत ही शानदार वैकेंसी है। इसमें जो स्टार्टिंग में ही आपको सैलरी मिलती है, पहली सैलरी लगभग 75 से 80 हज़ार के बीच में आपकी सैलरी रहेगी और इसके बाद क्रमशः बढ़ती जाती है। और फिलहाल तो जब आप वरिष्ठ होंगे तो आपकी सैलरी जो है 1.5 लाख, 2 लाख, 2.5 लाख तक अब कितनी जाएगी ये तो आपके जॉब टेन्योर पर निर्भर करती है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सेशन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहा होगा, बहुत सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। इसके पहले का वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में मिल जाएगा, तो जाकर अभी आप वॉच कर सकते हैं, या फिर एंड स्क्रीन पर भी आपको वीडियो दिख रहा होगा तो इस पर भी क्लिक करके आप सीधे-सीधे वीडियो पर पहुंच सकते हैं। धन्यवाद आपका। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और नोटिफिकेशन से, से पहले अगर आप तैयारी स्टार्ट कर देंगे तो निश्चित रूप से आप औरों से ज़्यादा आपके चांसेस होंगे अंतिम रूप से चयनित होने के। धन्यवाद आपका। God bless you all.